विधान परिषद की स्थानीय निकाय के द्वारा होने वाले चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी ने पूर्व ऊर्जा मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले को पार्टी का उम्मीदवार बनाया है। बावनकुले को टिकट के साथ ही पार्टी ने उन्हें एक और मौका दिया है। इस लिहाज से बावनकुले के लिए यह चुनाव बेहद महत्वपूर्ण होगा। हालांकि कांग्रेस ने अब तक नाम की घोषणा नहीं की है, लेकिन पूर्व मंत्री राजेंद्र मुलक का नाम लगभग फाइनल माना जा रहा है।
उल्लेखनीय है कि गिरीश व्यास का कार्यकाल 31 दिसंबर को खत्म हो गया, तब से सीट खाली है। चुनाव आयोग द्वारा चुनाव की तिथि की घोषणा करने के बाद कांग्रेस और भाजपा में सक्रियता बढ़ गई थी। आखिरकार गुरुवार को पार्टी के पूर्व ऊर्जा मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले का नाम घोषित कर डैमेज कंट्रोल का काम किया है। पिछले विधानसभा चुनाव में पार्टी ने बावनकुले को कामठी से उम्मीदवारी नहीं दी थी। इसके बाद उन्हें पार्टी में बड़ा पद दिया गया। हालांकि बावनकुले भले ही चुनाव में खड़े नहीं हुए थे, लेकिन वे अपने क्षेत्र सहित महाराष्ट्र में सक्रिय रहे हैं। विधान परिषद चुनाव 10 दिसंबर को होने जा रहा है। इस चुनाव में पाँच मतदाता है। इसमें मनपा के एक सौ इक्यावन नगर सेवक और 5 कोऑप मेंबर मिलाकर एक सौ छप्पन वोटर है। साथ ही जिला परिषद के अट्ठावन सदस्य, 13 ग्राम पंचायत समिति के सभापति, नगर पालिका व नगर परिषदों के 336 सदस्य भी वोट डालेंगे। बीजेपी का उम्मीदवार घोषित होने के बाद से यह चर्चा होने लगी कि आखिर कांग्रेस का उम्मीदवार कौन होगा। पार्टी की ओर से ग्रामीण जिला अध्यक्ष राजेंद्र मुलक को टिकट देने की संभावना व्यक्त की जा रही है। जिस तरह बावनकुले के कांग्रेस से अच्छे संबंध है, उसी तरह मुलक के बीजेपी में भी बहुत चाहने वाले हैं। यही वजह है कि यह चुनाव बेहद रोचक होगा।